देखिए फ्रेंड्स, आज हम एक ब्लाउज़ में डिज़ाइन बनाएंगे, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। तो ये इसकी लाइनिंग है और ये देखिए मैंने जैसे सिंपल ब्लाउज़ काटते हैं उस तरीके से मैंने इसको काट रखा है। तो ब्लाउज़ की मैं फुल कटिंग stitching की वीडियो में डाल चुकी हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से देख लेना। तो इस पर मैं आपको डिज़ाइनिंग सिखाऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले हमने लाइनिंग काटी और लाइनिंग काट के ये देखिए बिल्कुल सेम इसी के जैसा हमने पेपर काट लिया। अब देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइनिंग हमारी जो है नेट से डलेगी। ये देखिए थोड़ी सी नेट है, हम ऊपर डालेंगे इसको। तो ये तो मैंने थोड़ी सी बची हुई नेट मेरे पास पड़ी थी, यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास ऐसा ना हो तो आप थोड़ी सी 25 सेंटीमीटर के आसपास नेट ख़रीद लें। तो ये देखिए, ये जो इसका डिज़ाइन है ये हम इसके बैक साइड में डालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बैक साइड में हमने ये दो पोर्शन काट रखे थे, एक आगे वाला हटा दिया, पीछे वाले को रख के अब हम इस तरह काट लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, आगे वाला पोर्शन भी हम ये देखिए, पहले हमने नीचे वाला ऐसे रखा था, अब हम इसे इस तरह रखेंगे। ये देखिए, इस तरह रखने से हमारे को ये बड़ा कपड़ा मिलेगा जो हमारा डिज़ाइनिंग में यूज़ हो जाएगा। तो इसको भी हम इस प्रकार काट लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, दोनों पोर्शन हमारे कट के रेडी हो गए हैं। अब हम इस न्यूज़पेपर पे अपनी डिज़ाइनिंग काटेंगे। तो जैसे हम गले की, गला जितना भी लेना हो, मेरे को जैसे गला साढ़े सात का लेना है तो मैंने साढ़े सात इंच पे ये देखिए इस तरह करके ये लाइन डाल रखी है और इस जगह से हम इस तरह करके दो इंच का उठाएंगे और उठा के ये देखिए अब हम इसे काट लेते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, अब हम क्या करेंगे, अब हमने ये काटा है जो अपनी नेट के ऊपर रखेंगे और बिल्कुल इसके बराबर ये देखिए इस तरह रखते हुए बराबर काटेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, दोनों हमारे डिज़ाइन ये देखिए कट के रेडी हो गए हैं। डिज़ाइन भी कट गया है और हमारा ब्लाउज़ भी कट गया है। अब हम इसकी बाजू काटेंगे। तो ये देखिए हमने पेपर लिया, पेपर को लेने के बाद हम इसको थोड़ा सा ये ये देखिए इस तरह रखेंगे। ये हमारी फिटिंग की लाइन है, ये देखिए बिल्कुल इस तरह रखेंगे बराबर करके और करके इसको ये देखिए इस तरह काट देंगे। देखो यहाँ काटते समय थोड़ा सा वी शेप में बढ़ा देंगे सिलाई के लिए। अब देखिए फ्रेंड्स, जो हमारी बची हुई नेट है ये देखिए यहाँ से आराम से कट जाएगा। तो ये देखिए इस तरह रखा और इसको बिल्कुल यूँ रख के इसके बराबर काट लेंगे। अब फ्रेंड्स कटिंग हमारी पूरी हो गई है। अब ये हमारे पास कपड़ा बचा है, तो अब हम ये देखते हैं हमारे पास कितने इंच कपड़ा बचा है। तो ये देखिए हमारे पास बारह इंच कपड़ा बचा है और इधर तीन इंच के निशान लगा के ये देखिए इस तरह चार पट्टियाँ काट लेंगे।
अब फ्रेंड्स, इन सारी पट्टियों को हम आपस में एक लंबी पट्टी बना लेंगे और बनाने के बाद इस पे हम पीको कराएंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारी कटिंग हो गई थी। देखिए मैंने प्लेटें वगैरह सब डाल ली हैं। अब मैं अपनी डिज़ाइनिंग इस पे लगाना शुरू कर रही हूँ। तो ये देखिए, पहले मैंने इसको रखा और रखने के बाद ये देखिए इस तरह करके मैं निशान ले लूँगी जहाँ तक ये मेरी नेट आ रही है। ये देखिए यहाँ तक हमारी नेट आई है। ये देखिए, इससे हम इतना ऊंचा लेंगे ताकि हमारा सिलाई में जाएगा। ये देखिए अब हम इसको काट लेते हैं। ये देखिए, ये देखिए अब हम इसमें बीचों बीच का निशान लगाएंगे और लगा के इसके ऊपर सिलेंगे। देखिए उल्टा हिस्सा बाहर की तरफ, सीधा अंदर की तरफ रख के ये देखिए आधा इधर सिलेंगे और आधा इधर सिलेंगे। हमने नेट को ये देखिए अटैच कर दिया है। अटैच करने के बाद फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है कि ये जो इसका अंदर का पोर्शन है डबल पोर्शन में कटता है क्योंकि इसमें पैड लगेंगे, तो इसको भी हम ये रख कर ही काट लेंगे। देखिए अब देखिए फ्रेंड्स, काटने के बाद ये हमने अटैच कर रखा था, इसी के ऊपर रख के ये देखिए इसको भी इसके ऊपर रखेंगे इस तरह करके, ताकि जोड़ सारे छुप जाएं। ऐसे रख के बीच का निशान इसमें भी लगा लिया है मैंने। अब आधा इधर से लेंगे और आधा इधर से लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स नेट लग गई है और ये देखिए ये अस्तर लगाया मैंने। पैड तो मैं लगा चुकी हूँ। पैड की मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूँगी। पैड लगाने मैंने बहुत आसान तरीके से तीन चार बार सिखा रखे हैं। तो ये देखिए अब हम इसको ये पलटेंगे और पलट के इसके यहाँ पर ये देखिए पैड तो अपने आप ही सेट होते चले जाएंगे जब हम यहाँ ऊपर की सिलाई लगाएंगे। तो इस जगह पे आके अब हम यहाँ पर टॉप सीन लगाएंगे। देखिए फ्रेंड्स टॉप सीन लग गई है। अब हम क्या करेंगे, इसमें गला बनाएंगे। तो गला बिल्कुल नेक से चिपकता हुआ होगा। तो देखिए चौड़ाई में तो मैंने तीन इंच ले लिया और गहराई में मैं साढ़े तीन इंच का लूँगी। छोटा ही गला होगा, पीछे का भी छोटा गला होगा। ये देखिए गला कट गया है। अब हम इसमें ब्लैक कलर की पाइपिंग लगाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स पीछे का एरिया तैयार हो चुका है और ये देखिए आगे का हिस्सा भी तैयार हो गया है। अब हमें क्या करना है, इसके पहले तीरे जोड़ने हैं। देखिए फ्रेंड्स गला बन गया, तीरे सिल गए। अब हमें क्या करना है, ये देखिए ये हमने जो स्लीव्स काटी थी, ये देखिए ये काटी थी। अब हम इसको पहले बीचों बीच इस तरह निशान लगाएंगे ये देखिए, ये लगा के हम यहाँ तीरे से मिला के आधा तो इधर सिल देंगे और आधा इधर सिल देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, ये बाजू हमारी जुड़ गई हैं। अब हमें क्या करना है कि ये जो हमारा निशान है यहाँ से इसको इस तरह करके गोलाई में मिला देना है। ये देखिए इधर भी और इसके इस साइड भी। ये देखिए फ्रेंड्स, गोलाई का मैंने ये देखिए आपको दिखाती हूँ, ये निशान लगाया और लगाने के बाद ये देखिए इस तरह करके हम इसको काट लेंगे ताकि अब हमारी इस पर फ्रिल आएगी। ये देखिए ये इस तरह हो जाएगा। ये देखिए ये बिल्कुल हमारा देखने में इस तरह आएगा। ये देखिए ऐसे ऐसे ही हम उधर करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, हम अपनी जो मैंने तीन इंच की पट्टी आपको काटना बताया था, तो देखिए एक साइड मैंने पीको करा ली है। अब इसमें हम अपना गैदर्स डालेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने तीन इंच की जो पट्टियाँ बनाई थी तो उसमें से एक पट्टी पे गैदर लगाया और गैदर बनाने के बाद ये देखिए मैंने बिल्कुल इसके अकॉर्डिंग इसको खींच लिया। ये इस साइड का और ये दूसरा फ्रेंड्स मैंने इस साइड का तैयार कर लिया है। ये देखिए इसके आगे की फ्रिल है जो इस तरह लगेगी। देखिए फ्रेंड्स, दो पट्टियाँ तो मैंने तीन इंच की लेके उस पर गैदर्स डाल दी। अब मेरे पास जो एक लंबी पट्टी बची हुई है उनको सबको जोड़ के मैंने लंबा कर लिया था, तो उसको मैं इससे एक इंच छोटा कर दूंगी, यानी मैं दो इंच का कर दूंगी इसको। तो मैं अभी पहले इसको पूरी पट्टी को दो इंच का करके इसमें भी गैदर्स बनाती हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, अब हम अपना डिज़ाइन लगाएंगे। तो देखिए सबसे पहले जहाँ ये हमने बाजू पे ये देखिए जोड़ लगाया है, मतलब बाजू जोड़ी हैं, तो इसकी नेट को इक्वल कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, नीचे की मैंने पूरी सफाई कर दी है। अब ये देखने में इक्वल लग रहा है जोड़। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ से हम अब अपनी फ्रिल लगाना शुरू करेंगे। अभी जो मैंने छोटी फ्रिलें रखी हैं एक तरफ, उसको नहीं करेंगे। जो मैंने अभी दो इंच की बड़ी फ्रिल बनाई है, ये देखिए ये बड़ी फ्रिल बनाई है, इसको लगाएंगे। बहुत ज़्यादा गैदर्स नहीं डालेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए बस ऐसे करके अब हम इसे जोड़ेंगे। ये देखिए।
देखिए फ्रेंड्स, पूरे में फ्रिल बिल्कुल लग के रेडी हो गई है। अब हमें क्या करना है, ये देखिए अब ये जो स्लीव्स वाला एरिया है इसमें हम बड़ी फ्रिल लगाएंगे ताकि हमारी ये देखिए बाजू के पास इस तरह डबल हो जाए। जो मैंने तीन इंच की ले रखी थी वो ये देखिए यहाँ से रखेंगे और लगाएंगे बिल्कुल इसी के ऊपर ऊपर, एक इंच बाहर शो होएगी ये। ये देखिए फ्रेंड्स, ऊपर की फ्रिल इस तरह आ गई और ये देखिए नीचे वाली एक फ्रिल मैंने ये इस तरह लगा दी। और ये दिखेंगी जब शो होंगी तो ये इस तरह होंगी शो। अभी सेम इसी प्रोसीजर से मैं दूसरी तरफ भी फ्रिल लगाती हूँ और दिखाती हूँ आपको। अगर यहाँ पे आपको कुछ समझने में दिक्कत होएगी तो यहाँ क्लियर हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ऐसे करके हमने ये पकड़ा और ये देखिए ये हमारे पास फ्रिल है, इसको हमने यहाँ इसके नीचे रखा। ये देखिए दो नंबर दो इंच के नीचे और एक इंच के ऊपर, सॉरी तीन इंच के ऊपर। ये हमारी डबल फ्रिल लग गई है। अब फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, देखिए इसमें साइड चेन लगनी है। अब हम एक पाइपिंग लगाएंगे जो ऐसे करके यूं पूरी घूमती हुई यहाँ आएगी, जिससे कि ये सारे जोड़ छुप जाएंगे। और इसी प्रकार हम इस साइड भी करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, हम पाइपिंग काटी हमने और यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे लगाना। देखिए इसका थोड़ा सा प्रोसीजर होता है, इसी के ऊपर पूरा ब्लाउज टिका होता है। ये देखिए ऐसे करके अब हमारी ये जो फ्रिल है इसको हम ये देखिए ऐसे गोल घुमा के इस तरह कर देंगे, इसके नीचे दबा देंगे ताकि गोलाई में मुड़ जाए। ये देखिए ये हमने दबा दी। देखिए अभी मैं दूसरी साइड आऊँगी तो आपको दिखाती हूँ, फिर और क्लियर हो जाएगा। देखिए ये जैसे ये कपड़ा है, जब हम फ्रिल लगाएंगे तो ये यहाँ तक तो हमारा अटैच है, इसको हम एक इस तरह कर देंगे। देखिए पाइपिंग लगाते समय इस तरह दबा देंगे पाइपिंग में। अब देखिए फ्रेंड्स पूरी पाइपिंग लग गई है। तो अब हम इसे क्या करेंगे, देखिए इस तरह मोड़ेंगे। ये देखिए जब हम यहाँ पर आएंगे तो ये वाली जो फ्रिल है इसको हम नीचे दबा देंगे इस तरह करके। ये देखिए ये हमने नीचे दबाई और ये हमारी पाइपिंग यहाँ पर है। ये देखिए ये देखिए फ्रेंड्स, लग गई हमारी पाइपिंग पे सिलाई। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसके शोल्डर से शोल्डर पर भी लगाएंगे। देखिए फ्रिल हमारी पलट रही है, हम इसको नीचे करते हुए इसके ऊपर एक सिलाई लगाएंगे। फ्रेंड्स ब्लाउज़ बनके बिल्कुल रेडी हो गया है और आप ये देखिए, ये साइड में फ्रिल, डबल फ्रिल कितनी सुंदर लग रही है। ये देखिए पीछे का भी आप डिज़ाइन देखें, देखिए कितना सुंदर डिज़ाइन आया है। ये बैक से साइड इस तरह आएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी अपने कमेंट्स लिखना, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।